नमस्कार, मेरा नाम प्रकाश है, आप today Bihar News देख रहे हैं। पश्चिमी चंपारण के लौरिया प्रखंड के देवराज पंचायत के देवरुआ गांव में बीते दो दिनों में नौ लोगों की मौत हो गई है। वहीं दर्जन भर से अधिक लोग अब भी निजी और सरकारी अस्पताल में भर्ती हैं। आशंका है कि लोगों की मौत जहरीली शराब पीने से हुई है। बिहार की सियासत इसको लेकर गर्मा गई है। लौरिया में नौ लोगों की मौत के बाद बिहार में सियासत गरमाई हुई है, तो वहीं इलाके में कोहराम मचा है। जाहिर तौर पे बिहार में शराबबंदी है, पूर्ण शराबबंदी के पाँच साल से अधिक हो गए हैं। बावजूद इसके शराब की बड़ी बड़ी खेपें भी बिहार में पकड़ी जाती रही है। शराबबंदी की दावा करने वाले बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar के तमाम दावों की पोल भी कई बार खुलते नजर आ रही है। लेकिन इस बीच लौरिया से जो खबर सामने आई हो कहीं ना कहीं हैरान कर देने वाली है। आखिरकार दो दिनों के अंदर नौ लोगों की मौत कैसे हुई, ये रहस्य बना हुआ है। हालांकि गांव के लोग कह रहे हैं कि शराब पीने की वजह से सबों की मौत हुई है। आनन फानन में शवों का अंतिम संस्कार भी करा दिया गया। बिहार की सियासत गरमाई हुई है और सबसे बड़ी बात है कि राष्ट्रीय जनता दल चीफ व बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Lalu Prasad Yadav ने इसको लेकर सरकार पर बड़ा हमला बोला है। आरजेडी सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav फिलहाल दिल्ली में है, बिहार की सियासत पर अपनी पैनी नज़र बनाए हैं। इस बीच बेतिया के लौरिया में नौ लोगों की मौत के बाद आरजेडी सुप्रीमो ट्वीट करते हुए लिखते हैं, बिहार में सुशासनी शराबबंदी से प्रतिवर्ष हजारों लोग जहरीली शराब से मर जाते हैं। शराबबंदी के कारण सत्ताधारी लोग बिहार में बीस हजार करोड़ की समानांतर अवैध इकोनॉमी चला रहे हैं। शराबबंदी के नाम पर लाखों दलित और गरीब जेलों में बंद है। पुलिस भ्रष्ट और अत्याचारी बन चुकी है। आरजेडी सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav का यह बड़ा बयान कि शराबबंदी के कारण सत्ताधारी दल, दल के लोग बिहार में बीस हजार करोड़ की समानांतर अवैध इकोनॉमी चला रहे हैं। शराबबंदी के नाम पर लाखों दलित और गरीब जेलों में बंद है। पुलिस भ्रष्ट और अत्याचारी बन चुकी है। आरजेडी सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav का एक बड़ा बयान सामने आया है। पश्चिमी चंपारण के लौरिया के देवराज पंचायत के देवरुआ गांव में नौ लोगों की मौत के बाद दरअसल पूरे इलाके में शोक की लहर दौड़ पड़ी है नौ लोगों की मौत के बाद। लेकिन चर्चा भी हो रही है, आशंका जताया जा रहा है कि नौ लोगों की मौत जहरीली शराब पीने से हुई है। हालांकि अब भी दर्जन भर लोग निजी और सरकारी अस्पताल में इलाजरत हैं। बिहार की सियासत गरमाई हुई है, सरकार की ओर से सफाई दी जा रही है। इससे पूर्व भी आपको बता दें कि शराबबंदी को लेकर बिहार में जब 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 सियासी घमासान मचता है तब सत्ता सत्तारूढ़ दल के नेता भी विपक्ष के साथ खड़े हो जाते हैं। याद होगा आपको जीतन राम मांझी का भी बयान, जब जीतन राम मांझी ने कहा कि शराबबंदी के बाद जो भी दलित और गरीब तबके के लोग हैं वही सिर्फ जेल में बंद है, आमिर तो अब भी शराब पीते हैं। सियासत इसको लेकर खूब गरमाई, लेकिन अब आरजेडी सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav का यह बड़ा बयान सामने आया है। बिहार में शराबबंदी के बावजूद शराब की बड़ी बड़ी खेपें और जहरीली शराब कांड हो रहा है, तो आरजेडी सुप्रीमो कह रहे हैं कि सत्तारूढ़ दल के लोग, सत्ताधारी दल के लोग बीस हजार करोड़ का अवैध इकोनॉमी कर रहे हैं। आप Today Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।